हेलो बच्चों, आज हम biotechnology and its application chapter के पार्ट टू को डिस्कस करेंगे। हेलो बच्चों, Gangwar institute for NEET channel पे आप सभी का स्वागत है। मैं हूं Dr. Hariom Gangwar और बेटा इस समय हम क्रैश कोर्स में चैप्टर 29 पढ़ रहे हैं, that is biotechnology and its application. और इसका पार्ट वन मैंने कल अपलोड कर दिया था, आज हम इसके पार्ट टू को डिस्कस कर रहे हैं। बेटा इस चैप्टर से हर साल NEET में करीब दो से तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं, खासतौर से बीटी कॉटन हो गया, जीन थेरेपी का टॉपिक हो गया, बायोपायरेसी का टॉपिक हो गया। तो आज यहाँ पर हम बेटा BIOTECHNOLOGY के APPLICATION के बारे में डिस्कस करेंगे। बेटा इस चैप्टर में BIOTECHNOLOGY के दो APPLICATION मुख्य रूप से हमें पढ़ने थे। पहला बायोटेक का APPLICATION एग्रीकल्चर में और दूसरा मेडिसिन के फील्ड में। तो एग्रीकल्चर में बेटा हमने बायो बेटा बायोटेक का जो APPLICATION एग्रीकल्चर में हमने पढ़ा उसमें हमने बीटी कॉटन के बारे में बात की। इसके अलावा आपने देखा वहाँ पर मेलोडी यानी इनकॉग्निशिया से बचने के लिए टोबैको में आरएनए इंटरफेरेंस का तरीका आपको बताया गया। इसके बाद हमने BIOTECHNOLOGY के APPLICATION को मेडिसिन के फील्ड में पढ़ना स्टार्ट किया और वहाँ पर आपने देखा कि जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन को किस तरीके से बना के जो डायबिटिक पेशेंट है उन्हें क्योर किया गया। तो बेटा इसी बायोटेक्नोलॉजिकल APPLICATION इन मेडिसिन के सेकेंड पार्ट को हम डिस्कस करेंगे, जो कि यहाँ पर है जीन थेरेपी। बेटा जीन थेरेपी कब हम यूज करते हैं इसको पहले समझ लेते हैं। अगर किसी पर्सन का जन्म होता है किसी जेनेटिक डिजीज के साथ, हेरिडिटरी डिजीज का मतलब जेनेटिक डिजीज, जैसे आपने मेंडेलियन डिसऑर्डर पढ़े हैं तो मेंडेलियन डिसऑर्डर हेरिडिटरी डिजीज है। ऐसी बीमारियां जो माता-पिता से बच्चों में आती हैं उन्हें जेनेटिक डिजीज या हेरिडिटरी डिजीज कहते हैं। तो अगर किसी बच्चे में जन्म से कोई बीमारी है जो उसके पेरेंट्स से उसको मिली है तो फिर उस बीमारी का इलाज कैसे किया जा सकता है? तो आप कहेंगे जीन थेरेपी के द्वारा। जीन थेरेपी एक ऐसी कोशिश है जिसके द्वारा हम जेनेटिक डिजीज को ट्रीट कर सकते हैं। तो जीन थेरेपी में हम करते क्या और जेनेटिक डिजीज में होता क्या बेटा? जेनेटिक डिजीज में जीन में डिफेक्ट आ जाता है, जीन में कोई गड़बड़ी आ जाती है। तो जीन थेरेपी के प्रोसेस में क्या किया जाता है, यहाँ पर जो जीन डिफेक्ट होता है उसको करेक्ट किया जाता है और इस जीन डिफेक्ट की डायग्नोसिस या तो एम्ब्रियो के लेवल पे हो जाती है या किसी बच्चे में इसको डायग्नोस किया जाता है। तो बेटा जीन थेरेपी का सीधा सा मतलब होता है कि जो डिफेक्टिव जीन है उसकी जगह पर सही जीन को इंसर्ट करना। बेटा जीन थेरेपी में जो जीन होते हैं इनको इंसर्ट किया जाता है उस पेशेंट की सेल में या टिश्यू में किसी जेनेटिक डिजीज को ट्रीट करने के लिए। बेटा जेनेटिक डिफेक्ट को करेक्ट करने के लिए नॉर्मल जीन को डिलीवर किया जाता है, क्योंकि जेनेटिक डिजीज में जो जीन होता है उसमें कोई गड़बड़ी आ जाती है, एबनॉर्मेलिटी आ जाती है, तो एबनॉर्मल जीन की जगह पर नॉर्मल जीन को इंसर्ट किया जाता है किसी इंडिविजुअल में या एम्ब्रियो में, और ये जो नॉर्मल जीन होता है ये नॉन फंक्शनल या एबनॉर्मल जीन के फंक्शन को और उसकी कमी को पूरा कर देता है। सबसे पहली जो क्लिनिकल जीन थेरेपी है ये 1990 में की गई। चार साल की एक बच्ची थी श्रीलंका की, जिसमें एडिनोसिन डीएमिनेज एंजाइम की डिफिशिएंसी थी, और इस बच्ची में एडिनोसिन डीएमिनेज एंजाइम की जो डिफिशिएंसी थी, इस बीमारी से इस बच्ची को बचाने के लिए सबसे पहली क्लिनिकल जीन थेरेपी की गई। आपके एग्जाम में कई बार पूछा गया। अब बेटा यहाँ पर जो एडीए है, एडिनोसिन डीएमिनेज, ध्यान रखिएगा, this is not diaminase, यहाँ पर गलती होती है, that is adenosine deaminase enzyme deficiency. अब ये जो एंजाइम होता है बेटा, ये इम्यून सिस्टम की फंक्शनिंग के लिए जरूरी होता है। इस एंजाइम की कमी होने की वजह से जो पर्सन होता है उसका इम्यून सिस्टम कमजोर हो जाता है। और इस बीमारी का कारण क्या है, जो एडीए डेफिशिएंसी होती है बेटा, इसमें जो एडिनोसिन डीएमिनेज एंजाइम का जीन होता है उसमें डिलीशन हो जाता है। ये मेंटी में आज मैंने पूछा भी था बेटा कि डिलीशन की वजह से बीमारी होती है, क्योंकि बेटा आप जानते हो one gene one enzyme one character, तो वन जीन वन एंजाइम को बनाता है, तो एडिनोसिन डीएमिनेज एक एंजाइम है, इसको बनाने वाले जीन में डिलीशन हो गया, जिसकी वजह से एडिनोसिन डीएमिनेज एंजाइम की डिफिशिएंसी हो गई। अब कुछ बच्चों में बेटा इस डेफिशिएंसी को, कुछ बच्चों में एडीए डेफिशिएंसी को क्योर करने के लिए बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन किया जाता है। बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन, तो ये एक तरीका ध्यान रखेंगे, बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन। जैसे क्रिस में आपने देखा होगा कि जो मानवर था उसने अपने फादर का बोन मैरो ट्रांसप्लांट कर लिया था, है ना। या फिर कुछ बच्चों में इसे ट्रीट करने के लिए एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी का यूज करते हैं। एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी में क्या करते हैं कि जो पेशेंट होता है उसमें फंक्शनल एडिनोसिन डीएमिनेज एंजाइम दिया जाता है इंजेक्शन के द्वारा। जैसे इंसुलिन का इंजेक्शन दिया जाता है, वैसे पेशेंट को एडीए का इंजेक्शन दिया जाता है, जिसे हम कहते हैं एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी, या फिर बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन के द्वारा भी हम इसे ट्रीट करते हैं। लेकिन इन दोनों ही तरीकों में जो दिक्कत है वो ये है बेटा कि ये तरीके कंप्लीटली क्यूरेटिव नहीं है, यानी इन तरीकों से बीमारी का पूरी तरीके से इलाज नहीं किया जा सकता है। अच्छा, दूसरी बात ये भी बेटा कि जो बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन है, एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी है, ये जीन थेरेपी के पार्ट नहीं है। अब आते हैं जीन थेरेपी में।
जीन थेरेपी की बेटा बात करते हैं तो इसमें क्या करते हैं कि जो एडीए एंजाइम होता है बेटा, इसका प्रोडक्शन लिम्फोसाइट करते हैं। तो जो पेशेंट के ब्लड से लिम्फोसाइट होते हैं, उन लिम्फोसाइट को निकाला जाता है और उन्हें कल्चर में बॉडी के बाहर ग्रो कराया जाता है। पेशेंट जो भी है जिसको एडीए डेफिशिएंसी है, उसकी बॉडी से लिम्फोसाइट को निकालते हैं और कल्चर बना लेते हैं। कल्चर के द्वारा लिम्फोसाइट का नंबर बढ़ जाता। अब इन लिम्फोसाइट में नॉन फंक्शनल एडीए है, तो उनमें हम functional ADA C DNA retrovirus का यूज करके इंट्रोड्यूस करते हैं। मैंने आपको पिछले चैप्टर में पढ़ाया भी था कि प्लांट के केस में बेटा एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसियंस के वेक्टर का यूज करेंगे किसी डीएनए को डालने के लिए, और एनिमल में रेट्रोवायरस का या एडिनोवायरस का यूज करेंगे। तो यहाँ पर हम ह्यूमन के अंदर ADA adenosine deaminase complementary DNA को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, तो इसके लिए रेट्रोवायरल वेक्टर का यूज करते हैं और इसे लिम्फोसाइट के अंदर इंट्रोड्यूस कर देते हैं। अब इन लिम्फोसाइट को वापस पेशेंट की बॉडी के अंदर डाल दिया जाता है। अब इन लिम्फोसाइट के अंदर चूंकि फंक्शनल एडीए जीन है, इसलिए फंक्शनल एंजाइम का फॉर्मेशन होगा। लेकिन समस्या बेटा ये है कि जो लिम्फोसाइट हमने पेशेंट के अंदर डाली, इनका एक डेफिनेट लाइफ स्पैन है, ये सेल अमर नहीं, इमॉर्टल नहीं है, और इसलिए पेशेंट को हर कुछ समय के बाद, निश्चित समय के बाद जेनेटिकली इंजीनियर्ड लिम्फोसाइट इंट्रोड्यूस करनी पड़ेंगी। तो ये भी परमानेंट क्योर नहीं है। Bone marrow transplantation, enzyme replacement therapy and periodic infusion of genetically engineered lymphocyte तीनों ही परमानेंट क्योर नहीं है। तो फिर बेटा परमानेंट क्योर क्या होगा? अगर, अगर हम नॉर्मल जीन को बोन मैरो सेल से आइसोलेट करके, बोन मैरो सेल जो कि एडीए को प्रोड्यूस करती हैं, अगर हम इनको इंट्रोड्यूस करते हैं अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेजेस में, मॉरुला के स्टेज में या ब्लास्टुला के स्टेज में, फंक्शनल एडीए को अगर हम सेल के अंदर इंट्रोड्यूस कर देते हैं ब्लास्टोमियर के अंदर, तो ये परमानेंट क्योर हो सकता है। तो परमानेंट क्योर के लिए क्या करना है कि जो एडीए है बेटा, उस एडीए को अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेज में, फंक्शनल एडीए जीन को अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेज में इंट्रोड्यूस करना है सेल के अंदर, और ये परमानेंट क्योर हो सकता है। Bone marrow transplantation, enzyme replacement therapy या periodic infusion of genetically engineered lymphocyte, ये टेम्पोरेरी क्योर की कैटेगरी में आते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि ये टॉपिक आपको समझ में आया होगा। क्रैश कोर्स बेटा अगर आपको पसंद आ रहा हो तो इसको लाइक जरूर करेंगे, ज्यादा से ज्यादा वीडियो शेयर करेंगे और अपने सुझाव भी आप कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। तो बेटा मेडिसिन के फील्ड में बायोटेक के दो एप्लीकेशन हमने पढ़े। पहला हमने पढ़ा जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन, दूसरा हमने पढ़ा जीन थेरेपी। अब तीसरा एप्लीकेशन है मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस, यानी बीमारियों का पता लगाने के लिए हम बायोटेक का किस तरीके से यूज करेंगे, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो इसको समझने के पहले, क्योंकि आप डॉक्टर बनने जा रहे हैं, तो आपको ये पता होना चाहिए कि किसी भी बीमारी के सही ट्रीटमेंट के लिए बीमारी का सही समय पे अर्ली डायग्नोसिस, यानी काफी जल्दी बीमारी का पता चल जाए और साथ ही उसकी पैथोफिजियोलॉजी को भी आप अच्छी तरीके से जानते हो, अंडरस्टैंडिंग इज पैथोफिजियोलॉजी। अब बेटा पैथोफिजियोलॉजी क्या, इसके बारे में जान लेते हैं क्योंकि एनसीईआरटी में इसका जिक्र नहीं किया गया है। पैथोफिजियोलॉजी की अगर हम बात करते हैं तो पैथोफिजियोलॉजी का मतलब होता है बेटा study of, study of altered physiology, altered physiology of host. किसी भी होस्ट के अंदर जब कोई बीमारी होती है तो उसकी फिजियोलॉजी में कुछ चेंजेस हो जाते हैं, इसी को हम पैथोफिजियोलॉजी कहते हैं। और पैथोफिजियोलॉजी को समझने के बाद ही हमें बीमारी को समझने में मदद मिलती है। पैथोफिजियोलॉजी को देख के ही हम ये पहचान करते हैं कि पर्सन को कौन सी बीमारी है। जैसे किसी पर्सन का स्प्लीन का साइज बड़ा हो गया तो उसे कहते हैं स्प्लीनोमेगैली, और स्प्लीनोमेगैली खास तौर से कहाँ देखने को मिलती है, मलेरिया के केस में देखने को मिलती है। तो यानी मलेरिया की डायग्नोसिस के लिए हमने क्या यूज किया, पैथोफिजियोलॉजी का यूज किया। अब बेटा बीमारी का पता लगाने के कुछ पुराने तरीके हैं जिन्हें हम कहते हैं कन्वेंशनल मेथड। कन्वेंशनल मेथड में आते हैं serum and urine analysis. Serum analysis में बेटा क्या आता है, जैसे कि ब्लड टेस्ट जो आप कराते हैं, जितने भी ब्लड टेस्ट होते हैं बेटा वो सीरम एनालिसिस में आते हैं, और यूरिन का जो टेस्ट होता है उसे यूरिन एनालिसिस कहते हैं। जैसे यूरिन एनालिसिस के द्वारा डायबिटीज का पता लगाया जाता है, आपको मैंने बताया है, ग्लाइकोसूरिया एंड कीटोन्यूरिया, ये यूरिन एनालिसिस के द्वारा किए जाते हैं और इससे डायबिटीज मेलिटस का पता चलता है। ब्लड टेस्ट के द्वारा बहुत सारी बीमारियों का पता लगाया, जैसे टाइफाइड हो गया, मलेरिया हो गया, इनका पता सीरम एनालिसिस के द्वारा किया जाता है। तो ये पुराने तरीके, कन्वेंशनल परंपरागत तरीके हैं, इनसे हम अर्ली डायग्नोसिस नहीं कर सकते बेटा। अर्ली डायग्नोसिस का मतलब बीमारी होने के पहले आपको नहीं पता चलेगा। ये टेक्निक तब आप यूज करेंगे जब पर्सन को बीमारी हो चुकी होगी। लेकिन आजकल ऐसे कई तरीके हैं जहां पर बीमारी होने से पहले ही बीमारी के बारे में पता चल जाएगा, जैसे recombinant DNA technology, polymerase chain reaction PCR जिसे कहते हैं, enzyme linked immunosorbent assay ELISA. These are some of the technique that serve the purpose of early diagnosis. तो बेटा अर्ली डायग्नोसिस के लिए ये तीन तरीके यूज किए जाते हैं। Serum and urine analysis early diagnosis में यूज नहीं किए जाते हैं। अब बेटा जो पुराने तरीके हैं सीरम और यूरिन एनालिसिस, इन टेक्निक से पैथोजन का पता, पैथोजन उसे कहते हैं जो डिजीज कॉज करता है, जैसे बैक्टीरिया, वायरस, फंजाई, ये पैथोजन है। पैथोजन का पता नॉर्मली तब चलता है जब पैथोजन डिजीज के सिम्टम प्रोड्यूस करता है। लेकिन इस टाइम बेटा जब डिजीज के सिम्टम आते हैं तो उस कंडीशन में जो पैथोजन का कंसंट्रेशन होता है बॉडी में वो बहुत हाई हो जाता है। लेकिन अगर बहुत कम कंसंट्रेशन बैक्टीरिया या वायरस का बॉडी में है और कम कंसंट्रेशन यानी शुरुआत हुई और अभी सिम्टम नहीं डिजीज के अपीयर हो रहे हैं, तब भी हम उसको डिटेक्ट कर सकते हैं उसके न्यूक्लिक एसिड को एम्पलीफाई करके पीसीआर के द्वारा। पीसीआर टेक्निक के बारे में पिछले चैप्टर में मैंने आपको पढ़ाया था। पीसीआर का काम होता है एम्पलीफिकेशन ऑफ द डीएनए. तो बैक्टीरिया या वायरस या जो भी पैथोजन है उसके न्यूक्लिक एसिड का एम्पलीफिकेशन करके हम ये जान सकते हैं कि किस पैथोजन की वजह से या कौन सा पैथोजन बॉडी में एंटर कर चुका है। अभी उसने डिजीज कॉज नहीं किया, अभी उसने बॉडी में एंटर किया है और धीरे-धीरे मल्टीप्लाई करके अपने नंबर को बढ़ाएगा और फिर डिजीज कॉज करेगा। तो इस तरीके से हम पहले ही बीमारी होने से पहले ही पीसीआर के द्वारा बीमारी का पता लगा सकते हैं। आज के समय में जो पीसीआर है इसको रूटीन टेस्ट के तौर पे यूज किया जाता है एचआईवी को डिटेक्ट करने के लिए सस्पेक्टेड एड्स पेशेंट में। सस्पेक्टेड क्या है बेटा? ऐसे पेशेंट जिनमें एड्स हुआ नहीं लेकिन वो सस्पेक्टेड हैं। अब सस्पेक्टेड कौन होता है? जैसे सेक्स वर्कर्स की बात करें, वो सस्पेक्टेड है, उनमें एड्स होने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा है। तो सस्पेक्टेड एड्स पेशेंट में पीसीआर को एक रूटीन टेस्ट के तौर पे यूज किया जाता है। हर छह महीने के बाद उनका टेस्ट किया जाता है और ये पता किया जाता है कि उनकी बॉडी के अंदर एचआईवी तो नहीं आ गया है। तो एड्स अभी उन्हें हुआ नहीं, सस्पेक्टेड एड्स पेशेंट में एचआईवी को डिटेक्ट करने के लिए पीसीआर को रूटीन टेस्ट के तौर पे यूज किया जाता है। इसके अलावा पीसीआर का यूज बेटा किया जाता है म्यूटेशन को डिटेक्ट करने के लिए सस्पेक्टेड कैंसर पेशेंट में। सस्पेक्टेड कैंसर पेशेंट कौन है? जो सिगरेट पीता है, जो तंबाकू या सुरती खाता है, वो सस्पेक्टेड कैंसर पेशेंट है और उसमें जीन में म्यूटेशन को डिटेक्ट करने के लिए भी पीसीआर टेक्निक का यूज किया जाता है। और पीसीआर एक पावरफुल टेक्निक है जिसके द्वारा हम कई जेनेटिक डिसऑर्डर का, आनुवांशिक बीमारियों का पता लगा सकते हैं। चलिए बेटा, अब यहाँ पर एक सेंटेंस आपसे पूछा था प्रोब के बारे में, है ना? तो प्रोब जान लीजिए क्या है। ए सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए या आरएनए, ध्यान दीजिएगा, सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए हो या सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए हो, जिसके साथ हम रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल को टैग कर दें। टैग मतलब जोड़ देना। फेसबुक पे आप टैग करते होंगे ना, अपनी पोस्ट डालते हैं, पिछहत्तर लोगों को टैग करते हैं, चार लाइक मिलते हैं आपको, है ना, वही टैगिंग है ये, टैग कर देना। तो टैग मतलब क्या करते हैं आप, जोड़ देते हैं। तो अगर सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए या सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए के साथ रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल को टैग कर दिया जाता तो उसे प्रोब का नाम दिया जाता और ये डेफिनेशन आपसे पूछी जाती है। अब इस प्रोब का डिटेक्शन बेटा किया जा सकता है किसके द्वारा? ऑटो रेडियोग्राफी के द्वारा। कहीं पर भी अगर रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल है तो ऑटो रेडियोग्राफी के द्वारा हम उसका डिटेक्शन कर सकते हैं। तो ऑटो रेडियोग्राफी के द्वारा जो म्यूटेटेड जीन होते हैं बेटा उनको हम आसानी से पहचान सकते हैं, ये इसका एप्लीकेशन हो जाएगा। तो प्रोब के द्वारा हम म्यूटेटेड जीन को पहचान सकते हैं।
चलिए अगली टेक्निक जो बेटा एलाइजा है, एलाइजा एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट से पहला सवाल तो ये पूछा जाता है कि एलाइजा इज बेस्ड ऑन, तो this is based on the principle of antigen antibody interaction. Antigen क्या है, एंटीबॉडी क्या है बेटा, इसके बारे में मैंने आपको बताया है एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन के बारे में, है ना। एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन की बेटा अगर हम बात करते हैं, पैथोजन से जो इन्फेक्शन होता है उसको डिटेक्ट किया जा सकता है एंटीजन की प्रेजेंस के आधार पे। एंटीजन कोई भी केमिकल हो सकता है, प्रोटीन हो सकता है, ग्लाइकोप्रोटीन हो सकता है। तो इन्फेक्शन को डिटेक्ट करने के लिए हम बॉडी के अंदर अगर कोई एंटीजन है तो उससे हम पैथोजन को डिटेक्ट कर सकते हैं, या फिर जब कोई भी एंटीजन बॉडी में आता है तो उसके खिलाफ हमारी बॉडी एंटीबॉडी बनाती है। और एंटीबॉडी क्या होती है? एंटीबॉडी हमेशा ग्लाइकोप्रोटीन होती हैं और इन एंटीबॉडी की सिंथेसिस बॉडी के अंदर पैथोजन के अगेंस्ट या एंटीजन के अगेंस्ट होती है। तो अगर हमारी बॉडी में कोई एंटीजन आया मतलब पैथोजन आ गया है, इससे भी हम पता लगा सकते हैं। और अगर हमारी बॉडी में कोई स्पेशल टाइप की एंटीबॉडी बन रही तो इसका मतलब है कि ये एंटीबॉडी एंटीजन के अगेंस्ट बन रही, तो इससे भी हम पता लगा सकते हैं। यानी हमारी बॉडी में कोई अगर एंटीजन है या कोई स्पेसिफिक एंटीबॉडी बन रही तो इसका मतलब हमारी बॉडी में कोई पर्टिकुलर इन्फेक्शन हुआ है। चलिए बेटा अगला टॉपिक यहाँ पर है that is transgenic animals. Trans का मतलब बेटा होता है दूसरे, जेनिक मतलब जीन। तो ऐसे एनिमल जिनकी बॉडी की सेल में दूसरे का जीन हो उन्हें ट्रांसजेनिक एनिमल कहा जाता है। ये देखिए लिखा भी है, animals that have their DNA manipulated to possess and express an extra foreign gene are known as transgenic animal. यानी जिस एनिमल के पास दूसरे किसी ऑर्गेनिज्म का जीन हो उसे ट्रांसजेनिक एनिमल कहा जाता है। ट्रांसजेनिक एनिमल कौन कौन से हैं? जैसे ट्रांसजेनिक रैट है बेटा, ट्रांसजेनिक रैट हो गए, ट्रांसजेनिक रैबिट हो गए, इसके अलावा transgenic pig, sheep, cow, fish, ये सब जेनेटिक इंजीनियरिंग या बायोटेक की टेक्निक के द्वारा बनाए गए हैं। लेकिन जितने भी ट्रांसजेनिक एनिमल हैं उनका 95% से ज़्यादा माइस है बेटा, यानी 95% से ज़्यादा ट्रांसजेनिक एनिमल माइस होते हैं। अब इन ट्रांसजेनिक एनिमल को क्यों प्रोड्यूस किया गया है और ये ह्यूमन के लिए किस तरीके से बेनिफिट हो सकते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो बेटा ट्रांसजेनिक एनिमल के पाँच बेनिफिट हैं। सबसे पहला जो बेनिफिट है that is normal physiology and development का पता लगाने के लिए। ट्रांसजेनिक एनिमल को इस तरीके से डिजाइन किया गया विशेष रूप से कि इनके आधार पे हम ये स्टडी कर सकते हैं कि जो जीन होते हैं किस तरीके से रेगुलेट करते हैं।
जीन किस तरीके से नॉर्मल फंक्शन को अफेक्ट करते हैं और ये बॉडी के डेवलपमेंट में किस तरीके से रोल प्ले करते हैं। जीन का जो रेगुलेशन है वो लैक ओपेरॉन मॉडल में भी आपको पढ़ाया गया है। जैसे study of complex factor involve in growth such as insulin like growth factor, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। Insulin like growth factor, insulin hormone की तरह का एक ग्रोथ फैक्टर हमारी बॉडी में होता है और ये ग्रोथ फैक्टर हमारी बॉडी में की ग्रोथ में किस तरीके से इन्वॉल्व होता है, ये स्टडी हम ट्रांसजेनिक माइस के ऊपर कर सकते हैं। अब अगर हम किसी भी एनिमल के अंदर जीन को इंट्रोड्यूस करते हैं दूसरी स्पीसीज का, जैसे ह्यूमन का जीन अगर हम माइस के अंदर इंट्रोड्यूस करते हैं तो इसकी वजह से जो इंसुलिन लाइक ग्रोथ फैक्टर का फॉर्मेशन है बेटा उसमें ऑल्ट्रेशन आ जाएगा और फिर हम ये स्टडी कर सकते हैं कि इस इंसुलिन लाइक ग्रोथ फैक्टर का क्या इफेक्ट होता है उस माइस के ऊपर। जो इफेक्ट माइस में होगा वही इफेक्ट ह्यूमन के अंदर भी दिखाई देगा। ट्रांसजेनिक एनिमल का बेटा दूसरा बेनिफिट है बीमारियों का अध्ययन करने के लिए, स्टडी ऑफ डिजीज। कई सारे ट्रांसजेनिक एनिमल बेटा इस तरीके से डिजाइन किए गए हैं ताकि हम ये समझ सकें कि जीन किस तरीके से कंट्रीब्यूट करते हैं नई बीमारियों के डेवलपमेंट में। क्योंकि बेटा जो जीन होते हैं, जीन में डिफेक्ट होने की वजह से बहुत सारी बीमारियां होती हैं। तो ट्रांसजेनिक एनिमल को इस तरीके से बनाया गया ताकि हम ये समझ पाए कि जो जीन होते हैं किस तरीके से बीमारियों के डेवलपमेंट में रोल प्ले करते हैं। अब इन एनिमल को एक मॉडल के तौर पे यूज किया जाता है ह्यूमन डिजीजेस का अध्ययन करने के लिए, इन्हें मॉडल के तौर पे यूज किया जाता है। तो अब बेटा जैसे अगर हम बात करें ट्रांसजेनिक मॉडल के बारे में, तो ट्रांसजेनिक मॉडल कौन-कौन सी बीमारियों के लिए बनाए जा चुके हैं? कैंसर के लिए, सिस्टिक फाइब्रोसिस के लिए, रूमेटॉइड अर्थराइटिस के लिए और अल्जाइमर के लिए। इसको आप कार से याद कर सकते हैं, ठीक है। ट्रांसजेनिक मॉडल किसके लिए बनाया गया? कार के लिए। ऐसे आप लिखेंगे car, C for cancer and C for cystic fibrosis, A for Alzheimer and R for rheumatoid arthritis. ये क्वेश्चन डायरेक्ट एग्जाम में बेटा पूछा जाएगा कि किन किन बीमारियों के लिए ट्रांसजेनिक मॉडल बनाए गए, तो आप क्या बताएंगे? कैंसर के लिए, सिस्टिक फाइब्रोसिस के लिए, अल्जाइमर के लिए और रूमेटॉइड अर्थराइटिस जैसी बीमारियों के लिए ट्रांसजेनिक मॉडल बनाए जा चुके हैं। अब बात करते हैं बेटा तीसरा जो कंट्रीब्यूशन है ट्रांसजेनिक एनिमल का बायोलॉजिकल प्रोडक्ट के तौर पे। बेटा बहुत सारी ऐसी दवाइयां हैं जिनकी ज़रूरत होती है ह्यूमन डिजीजेस को ट्रीट करने के लिए। इन दवाइयों में बायोलॉजिकल प्रोडक्ट भी होते हैं, लेकिन इन प्रोडक्ट को बनाना बहुत ही महंगा होता है। अब जो ट्रांसजेनिक एनिमल होते हैं बेटा, इन ट्रांसजेनिक एनिमल के द्वारा हम इन बायोलॉजिकल प्रोडक्ट को आसानी से क्रिएट कर सकते हैं। जैसे हमने इंसुलिन को इकोलाई के अंदर प्रोड्यूस कराया, वैसे हम ट्रांसजेनिक एनिमल के अंदर बायोलॉजिकल प्रोडक्ट को बना सकते हैं। कैसे बना सकते हैं?
हम डीएनए या जीन को इंट्रोड्यूस कर देंगे ट्रांसजेनिक एनिमल के अंदर और ये डीएनए या जीन कोड करेगा एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट के लिए। जैसे ह्यूमन प्रोटीन एक है बेटा अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन, बहुत इंपॉर्टेंट, अच्छे से याद करिएगा। अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन एक प्रोटीन है बेटा और इसका यूज एम्फाइसीमा को ट्रीट करने के लिए किया गया है। बेटा एम्फाइसीमा पढ़ चुके हैं इसके बारे में, सिगरेट स्मोकिंग की वजह से बीमारी होती है, ह्यूमन फिजियोलॉजी में मैंने आपको पढ़ाया है। ऐसी कई सारी कोशिशें और की जा रही हैं। फिनाइल कीटोन्यूरिया जो कि एक जेनेटिक डिजीज है, मेंडेलियन डिसऑर्डर है, और सिस्टिक फाइब्रोसिस भी एक जेनेटिक या मेंडेलियन डिसऑर्डर है, इन्हें ट्रीट करने के लिए भी ये कोशिश की जा रही है। तो बेटा एम्फाइसीमा के लिए, एम्फाइसीमा के लिए, फिनाइल कीटोन्यूरिया के लिए और सिस्टिक फाइब्रोसिस को ट्रीट करने के लिए बायोलॉजिकल प्रोडक्ट बनाए जा रहे हैं। अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन जरूर आप अच्छी तरीके से ध्यान रखेंगे। अब 1997 में बेटा पहली ट्रांसजेनिक काउ बनाई गई जिसका नाम रोजी है, और इसके द्वारा जो मिल्क को प्रोड्यूस कराया गया वो उस मिल्क में ह्यूमन प्रोटीन काफी ज्यादा मात्रा में 2.4 ग्राम पर लीटर, और इस मिल्क में रोजी काउ से मिलने वाले मिल्क में बेटा ह्यूमन अल्फा लैक्टल्ब्यूमिन प्रोटीन काफी ज्यादा मात्रा में है 2.4 ग्राम पर लीटर, और ये न्यूट्रिशनली ज्यादा बैलेंस प्रोडक्ट है ह्यूमन बेबीज के लिए देन नेचुरल काउ मिल्क। यानी गाय के दूध की तुलना में रोजी काउ का जो मिल्क है ये बच्चों के लिए ज्यादा फायदेमंद है क्योंकि इसमें प्रोटीन की मात्रा काफी ज्यादा है 2.4 ग्राम पर लीटर। तो बेटा ट्रांसजेनिक एनिमल के तीन एप्लीकेशन हमने पढ़ लिए। चौथा एप्लीकेशन है vaccine safety. Vaccine safety, human में किसी वैक्सीन को बेटा यूज करने से पहले उसे दूसरे ट्रांसजेनिक एनिमल पे यूज किया जाता है। Transgenic mice are being developed for use in testing the safety of vaccine before they are used on human. आप देख रहे हैं इस समय कोरोना वैक्सीन के ऊपर काम चल रहा है और आप देख रहे होंगे कि लगातार न्यूज आपको मिलती कि कोरोना वैक्सीन की टेस्टिंग चल रही है, उस वैक्सीन की सेफ्टी को चेक किया जा रहा है कि ऐसा तो नहीं कि उस वैक्सीन को लगाने से किसी ह्यूमन की डेथ हो जाए या कोई दूसरी गंभीर बीमारी हो जाए। भाई वैक्सीन हम इसलिए लगा रहे हैं ताकि हम बीमारियों से बचाव कर सकें, लेकिन वैक्सीन लगाने से अगर बीमारी हो गई तब तो फिर ये बहुत खतरनाक हो जाएगा। तो वैक्सीन को ह्यूमन में यूज करने से पहले उसकी सेफ्टी को चेक करने के लिए ट्रांसजेनिक माइस का यूज किया जाता है और ऐसा किया जा चुका है बेटा। देखिए ट्रांसजेनिक माइस को यूज किया था हमने पोलियो वैक्सीन की सेफ्टी को चेक करने के लिए। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपके NEET में पूछा जा चुका है। NEET पहले बेटा AIPMT के नाम से हुआ करता था, तो उसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि पोलियो वैक्सीन की सेफ्टी को किसमें चेक किया गया था। याद रखिएगा ट्रांसजेनिक माइस में यूज किया गया था। और अगर ट्रांसजेनिक माइस में वैक्सीन सेफ्टी का यूज करना सक्सेसफुल होता है और ये विश्वसनीय होता है तो मंकी को रिप्लेस कर दिया जाएगा। पहले मंकी पे टेस्ट किया जाता था क्योंकि मंकी आप जानते हैं कि हमारे पूर्वज हैं, क्लोज रिलेटिव होते हैं, तो अगर मंकी की जगह पर हम ट्रांसजेनिक माइस का यूज करेंगे तो रिजल्ट ज्यादा विश्वसनीय हो सकते हैं। ट्रांसजेनिक एनिमल का सबसे लास्ट बेटा जो कंट्रीब्यूशन है, केमिकल सेफ्टी टेस्टिंग के लिए भी हम इनका यूज करते हैं और इसे टॉक्सिसिटी या सेफ्टी टेस्टिंग भी कहा जाता है और इसका प्रोसीजर एकदम वही है जो कि टेस्टिंग ऑफ ड्रग यानी वैक्सीन सेफ्टी के लिए करते हैं। तो वैक्सीन सेफ्टी के लिए जो तरीका हम यूज करते हैं वही तरीका केमिकल सेफ्टी टेस्टिंग के लिए भी किया जाता है। चलिए बेटा, तो इस चैप्टर का सबसे लास्ट टॉपिक है दैट इज एथिकल इश्यूज, नैतिक मुद्दों की हम बात करेंगे बेटा, है ना। तो नैतिक मुद्दे यहाँ पर क्या है, इसको जरा समझने की कोशिश करते हैं कि अगर हम किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म में कोई बदलाव करते हैं, मैनिपुलेशन मतलब बदलाव करना, by the human race can not go on any further without regulation. बेटा बिना किसी नियंत्रण के अगर ह्यूमन लगातार लिविंग ऑर्गेनिज्म में मैनिपुलेशन करता रहेगा, बदलाव करता रहेगा जीन में, तो इसके बहुत ही गंभीर परिणाम हो सकते हैं। तो इसलिए कुछ इथिकल स्टैंडर्ड, कुछ नैतिक यहाँ पर मापदंड बनाने की जरूरत है और ताकि हम उस मॉर्टेलिटी को, है ना, कुछ हमें बेटा मापदंड बनाने की जरूरत है ताकि हम मूल्यांकन कर सकें, इवैल्यूएशन कर सकें ह्यूमन एक्टिविटीज की मोरालिटी का, और साथ ही साथ हम ये भी जान सकें कि ये जो ह्यूमन कर रहा है, जो भी मैनिपुलेशन कर रहा है जीन में, इससे क्या फायदे और क्या नुकसान हो सकते हैं। बेटा देखिए होता क्या है कि जब हम पोलियो वैक्सीन या किसी भी वैक्सीन की टेस्टिंग करते हैं ट्रांसजेनिक एनिमल की, एनिमल के ऊपर, तो 100 में से एक दो एक्सपेरिमेंट ही सफल होते हैं। ज़्यादातर केसेज में जब हम वैक्सीन का यूज करते हैं ट्रांसजेनिक एनिमल पे तो बहुत ही दर्दनाक उनकी मौत होती है। तो इसका मतलब ये कि ट्रांसजेनिक एनिमल को हम नुकसान भी पहुंचाते हैं, दूसरे जानवरों को हम खतरे में डालते हैं, उनकी डेथ हो जाती है। तो इसलिए यहाँ पर कुछ रेगुलेशन, कुछ एथिकल स्टैंडर्ड बनाने की जरूरत है। बेटा मोरालिटी के अलावा यानी नैतिक धर्म के अलावा बायोलॉजिकल सिग्निफिकेंस जानना भी जरूरी है कि जो हम मैनिपुलेशन कर रहे हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म में, क्या वो हमारे लिए जरूरी, क्या वो इम्पोर्टेंट है। जेनेटिक मॉडिफिकेशन से बेटा ऑर्गेनिज्म में अनप्रिडिक्टेबल रिजल्ट हो सकते हैं, मतलब ऐसे रिजल्ट हो सकते हैं जिनके बारे में कभी सोचा ही नहीं, और अगर इन ऑर्गेनिज्म को इकोसिस्टम में हम इंट्रोड्यूस करेंगे तो इसके गंभीर परिणाम हो सकते हैं। जैसे इसी टॉपिक पे एक मूवी बनी है बेटा पिराना, हॉलीवुड की मूवी है पिराना, उसमें ये दिखाया गया है कि पिराना नाम की एक मछली में कुछ ऐसा ही जेनेटिक मॉडिफिकेशन किया गया और जेनेटिक मॉडिफिकेशन करने से वो बहुत ही खतरनाक हो गई और उसने बड़े पैमाने पर तबाही मचाई, लोगों को मारना शुरू कर दिया। तो यानी अनप्रिडिक्टेबल, हमें पता नहीं कि अगर हम किसी फिश के अंदर या किसी पिग के अंदर या किसी हॉर्स के अंदर ट्रांसजेनिक या ट्रांसजीन को इंट्रोड्यूस करेंगे तो उसके क्या परिणाम होंगे, बहुत गंभीर परिणाम भी इस बात के हो सकते हैं।
इसीलिए इसीलिए जो भारत सरकार है उसने एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया, एक संस्था बनाई है, जैसे जीए के पूछा जाता है लगातार NEET में, जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी बनाई बेटा, जो इस मामले के डिसीजन लेती है कि जो जीएम रिसर्च, जेनेटिक मॉडिफिकेशन का जो रिसर्च कर रहे हैं उसकी वैलिडिटी क्या होगी, साथ ही साथ safety of introducing GM organism for public services, public services के लिए कौन-कौन से जीएम प्रोडक्ट को इंट्रोड्यूस किया जाएगा, इस पे भी यही निर्णय लेती है। अब बेटा जब अगर किसी ऑर्गेनिज्म में मॉडिफिकेशन किया जाता है और मॉडिफिकेशन के बाद हम उसे यूज करते हैं पब्लिक सर्विसेज के लिए, फूड के तौर पे या मेडिसिन सोर्स के तौर पे, तो इससे प्रॉब्लम शुरू होती है पेटेंट की। पेटेंट की कई सारी समस्याएं हैं जिसके बारे में यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। जैसे बेटा राइस की हम बात करते हैं, राइस एक इम्पॉर्टेंट फूड ग्रेन है और इसकी जो प्रेजेंस है बेटा ये एशियाज एग्रीकल्चरल हिस्ट्री में हजारों साल पुरानी, यानी हजारों साल से एशिया में लगातार चावल की खेती की जाती है। अगर हम इंडिया की बात करते हैं तो इंडिया में अकेले दो लाख वैरायटी राइस की हैं, इंडिया में अकेले दो लाख वैरायटी राइस की हैं और राइस की जो डाइवर्सिटी इंडिया में है बेटा ये दुनिया की सबसे रिचेस्ट डाइवर्सिटी में से एक है। अब बासमती राइस की बेटा अगर हम बात करें तो बासमती राइस अपनी यूनिक एरोमा यानी सुगंध के लिए और फ्लेवर स्वाद के लिए एकदम अलग और पूरी दुनिया भर में जानी जाती है। एकदम यूनिक है बासमती राइस, आप सभी ने नाम सुना होगा, खाया भी होगा। और 27 डॉक्यूमेंटेड वैरायटी बासमती की ऐसी जो इंडिया में ग्रो कराई जाती हैं। बासमती का जो रेफरेंस है बेटा, ये रेफरेंस आपको एंशिएंट टेक्स्ट, प्राचीन ग्रंथों में मिलता है, हमारे जो प्राचीन ग्रंथ हैं, फॉल्कलोर, लोकगीतों में और कविताओं में मिलता है, क्योंकि इसे हजारों साल से ग्रो कराया जा रहा है, इसलिए हजारों साल पुराने ग्रंथों में इसका जिक्र है। अब 1997 में एक अमेरिकन कंपनी के द्वारा बासमती राइस के पेटेंट हासिल कर लिए गए, पेटेंट राइट यानी पेटेंट के अधिकार हासिल कर लिए गए US patent and trademark office के द्वारा। और इस पेटेंट की वजह से बेटा, इस पेटेंट की वजह से इस कंपनी को ये अधिकार मिल गया, इस पेटेंट की वजह से इस कंपनी को अधिकार मिल गया कि ये बासमती राइस की न्यू वैरायटी को अमेरिका में और अब्रॉड यानी विदेशों में सेल कर सकती है। लेकिन इस कंपनी ने, जिस अमेरिकन कंपनी ने बासमती की न्यू वैरायटी के बारे में बताई, ये new variety actually Indian farmer variety से ही डेराइव की गई थी। उस कंपनी ने क्या किया, इंडियन बासमती का क्रॉस करा दिया सेमी डॉर्फ वैरायटी से और क्लेम कर दिया कि उसने एक नया इन्वेंशन कर दिया, एक नई खोज कर दी, उसने नई बासमती की वैरायटी डेवलप कर दी है।
तो अब इसकी वजह से एक केस चला, मुकदमा चला और ये कंपनी मुकदमा हार गई और इंडिया इस मुकदमे को जीत गया। इस पेटेंट की वजह से बेटा इस कंपनी को यह अधिकार मिल गया था कि कोई भी दूसरा पर्सन बासमती राइस को सेल नहीं कर सकता था इस पेटेंट की वजह से, है ना। तो इसी तरह की कई सारी कोशिशें और की गई हैं इंडियन ट्रेडिशनल मेडिसिन के लिए भी, जैसे टर्मरिक हो गया, नीम हो गया, इनके भी पेटेंट गलत तरीके से अमेरिकन कंपनी के द्वारा हासिल करने की कोशिश की गई। तो अमेरिकन कंपनी ने जो किया बेटा उसे हम बायोपायरेसी के नाम से जानते हैं। बायोपायरेसी क्या है? बायोपायरेसी का मतलब है use of bio resources by multinational companies. Multinational company जैसे एमएनसीज की बात करते हैं, इन्हें एमएनसीज कहते हैं। जिन कंपनियों का बिजनेस कई देशों में होता है उन्हें एमएनसीज मल्टीनेशनल कंपनीज कहते हैं। तो मल्टीनेशनल कंपनीज या दूसरे ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा अगर बायो रिसोर्सेज का यूज किया जाता है विदाउट, बिना किसी प्रॉपर ऑथराइजेशन, बिना अनुमति लिए हुए जिस कंट्री से एक प्रोडक्ट उन्होंने लिया है और जिन पीपल से वो प्रोडक्ट रिलेटेड है और उनको बिना कोई पैसा दिए हुए, कंपनसेटरी पेमेंट किए हुए, तो अमेरिका की कंपनी ने इंडिया के बासमती राइस को बेचना शुरू किया बिना हमसे अनुमति लिए हुए और बिना हमें कोई पेमेंट किए हुए, तो ये बायो पायरेसी का केस हो जाएगा। जब आप मूवी देखने जाते हैं तो वहां पर भी सबसे पहले लिख के आता है कि पायरेसी मत करिए। पायरेसी का मतलब क्या है कि अगर आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर लेंगे मूवी की और उसको फिर आप इधर उधर बांटना शुरू करेंगे तो ये पायरेसी का केस बन जाता है। तो पायरेसी का मतलब है कि जिसने, जिस पर्सन ने उस मूवी को बनाया, करोड़ों रुपए खर्च किए हैं, अगर आप पायरेसी करेंगे तो कैसे फिर उसका नुकसान होगा और मूवी फिर कैसे बनेगी, आपका एंटरटेनमेंट कैसे होगा। तो ये पायरेसी का केस होता है। और बायोपायरेसी जब लिविंग की पायरेसी होती है तो उसे बायोपायरेसी कहते हैं। तो इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए बेटा कुछ देश ऐसे हैं जिन्होंने नियम बनाने शुरू कर दिए ताकि अनऑथराइज्ड एक्सप्लॉयटेशन, अनुचित तरीके से उनके रिसोर्सेज का उपयोग ना हो सके और उनकी जो ट्रेडिशनल नॉलेज है उसे बचाया जा सके। तो बेटा इसी चीज को ध्यान में रखते हुए इंडियन पार्लियामेंट यानी भारतीय संसद में रिसेंटली ही एक बिल पास हुआ है बेटा, second amendment in Indian patent bill, Indian patent bill IPB. IPB में सेकेंड अमेंडमेंट यानी द्वितीय संशोधन किया गया है और इस द्वितीय संशोधन में इन मुद्दों को ध्यान में रखा गया है। कौन से मुद्दे हैं? Patent term emergency provision and research and development initiative, इन चीजों को ध्यान में रखा गया है। आपको क्या ध्यान रखना है कि इंडियन पेटेंट बिल में हाल ही में सेकेंड अमेंडमेंट यानी द्वितीय संशोधन किया गया है। एक्सरसाइज में बेटा एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आप जरूर कर लेंगे, ये पहला वाला, crystal of BT toxin produced by some bacteria do not kill the bacteria themselves because.
बीटी टॉक्सिन बैक्टीरिया प्रोड्यूस करता है, लेकिन बैक्टीरिया की खुद की डेथ क्यों नहीं होती? क्योंकि बैक्टीरिया के द्वारा जो बीटी टॉक्सिन बनाया जाता है ये इनएक्टिव होता है, और जब ये इंसेक्ट के गट में जाता है तो इनएक्टिव से एक्टिव फॉर्म में चेंज हो जाता है एल्कलाइन पीएच पर। और ये आपसे लगातार एग्जाम में पूछा जा रहा है, NEET में लगभग हर साल ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। तो बेटा इसके साथ ही चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाता है। अगली यूनिट कौन सी होगी कमेंट सेक्शन में भी जरूर आप बताइएगा, और एक पोल मैं कराऊंगा वहां पर भी इसके बारे में आप बताएंगे कि अगली यूनिट आप कौन सी चाहते हैं क्रैश कोर्स में। तीन यूनिट बची हुई हैं, सेल यूनिट बची हुई है, structural organisation in plant and animal और बायोलॉजी इन ह्यूमन वेलफेयर। तीन यूनिट में से कौन सी यूनिट आप चाहते हैं कमेंट सेक्शन में जरूर बताएंगे। अगर आपको ये क्रैश कोर्स पसंद आ रहा हो तो लाइक करिएगा, नहीं पसंद आ रहा हो तो डिसलाइक करेंगे। आपके जो भी सुझाव हैं वो कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताएंगे। चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। Best of luck for your NEET 2020 exam.
अगर आप NEET में बहुत अच्छा स्कोर बायोलॉजी में करना चाहते हैं, यानी आप ये चाहते हैं कि NEET में आपका 360 में से 360 नंबर आए, तो इसके लिए आप हमारे क्लासरूम बायोलॉजी वीडियो लेक्चर को परचेस कर सकते हैं। यानी तीन हज़ार रुपये में आप NCERT के सभी 10 यूनिट और उनके 38 चैप्टर को कवर कर सकते हैं। अगर अपनी पढ़ाई को आप बूस्टअप करना चाहते हैं, आप जीरो लेवल से भी स्टार्ट करते हैं, तब भी आप अपने पूरे टॉपिक को कवर कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप यूनिट वाइज लेक्चर लेना चाहें, जैसे कोई यूनिट जेनेटिक्स की बात करें, अगर जेनेटिक्स यूनिट में आपको कोई दिक्कत है तो ये यूनिट केवल पाँच सौ रुपये में भी आप परचेस कर सकते हैं। यानी टेन यूनिट में से किसी भी अगर एक यूनिट को आप परचेज करना चाहते हैं तो उसे केवल फाइव हंड्रेड रुपीज़ में परचेज कर सकते हैं। और सभी जो टेन यूनिट की कॉस्ट है वो थ्री थाउजेंड रुपीज़ है, जो कि एक्चुअल जिनकी कॉस्ट नाइनटीन थाउजेंड होती है, ये इस समय आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं। अगर आप इन वीडियो लेक्चर को लेना चाहते हैं तो इसके लिए डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया है, उस लिंक पे जाके आप इन वीडियो लेक्चर को परचेस कर सकते हैं और इसी साल आप NEET में सिलेक्शन ले सकते हैं। अगर आपको बायोलॉजी में कोई दिक्कत हो रही तो इनके द्वारा आप आसानी से इन लेक्चर को करके अपने NEET में सफलता पा सकते हैं।